गुड़ा अप्टरनूने स्टुडेंट्स मैं राकिस कुमार जा एक बर फिर से आप सभी का अपने इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूं यह एक अच्छा बारा के सिमस्ट्री अर्षा अस्त्रे के अध्यादो का भाग पांच इसके अंतरकत आज हम अध्यन करेंगे उत्पाद अत्वा मुल्यवर्धित्विति चुकि पूरी पूरा एक साथ यह स्टॉपिक क्लियर करने में काफी लमबा हो जाएक दिसलिए इसका भी भाग पांच का एक और भाग 5.2 रहे कि 5.1 और 5.2 दो पाइट में यह यह जैना आपको उत्पाद अत्वा मुल्य लेकिन कुछ भी मैं छोड़ूंगा नि आप इसके लिए निश्चिंत रहें तो आये शुरू करते हैं हम आज की ये ग्लास तो उत्पाद विदी में हम उत्पादित बस्तुओं और सेवाओं के वार्षिक मुल्लिकी गर्णा करते हैं कब जब एक वर्ष की समाई को इकाई माना जाए यानि कि बर्स जो है ना समय का मानक हमारा एक वर्स अगर हो तब हम क्या करते हैं तो उस पूरे साल के दोरान वस्टव और सिवाओ का उत्पादन होता है और उसकी जो खुल मुल्ले होता है तो उसकी गल्णा करते हैं ता प्रस्णा आता है कि इसकी गर्णना कैसे की जाए और क्या हम अर्थ विवस्था के सभी फ़र्मों द्वारा उत्पाधित वस्त्वों और सिभाव का योग करते हैं इन्हीं प्रस्णों का उत्तर हम आगे जानेंगे इसको जानने के लिए मान लीजिए कि अर्थ विवस्था में केवल दो प्रकार के उत्पादक है उसमें से एक है ग्यहूं उत्पादक यानि किसान और दूसरा है ब्रेड निर्माता यानि कि बेकर ग्यहूं उत्पादक के अलावा किसी भी प्रकार के आगत यानि की इन्पूट की अवस्क्ता नही कियों के अलावा आन्य किसी कच्छे माल की आविसक्ता नहीं होती है माल लीजिए कि एक वर्ष में किसान वारा जो गयों का उत्पादन होता है वो 100 रुपे का होता है इसमें से वह 50 रुपे मुल्य का गयों बेकर को बईचते हैं और बेकर गयों की इस मात्रा को प्योग करके एक वर्ष के दौरान 200 रुपे मुल्य का ब्रेड बनाता है तो आर्थ विवस्था मैं कुल उत्पादन का मुल्य कितना हुआ तो यानि कि इसको अगर हम देखें तो नॉर्मल हम क्या कहेंगे कि योग सरल तरीके से निकाले तो हम कहेंगे कि 200 रुपे बेकर के उत्पादन का म मुल्य हो गया इन दोनों को जोड़ देंगे तो यह हो जाएगा परिणाम 300 रुपे जब कि अगर थोलग सा इस पर ठीकिंग करें तो ठीकिंग करने के बाद हम यह पाएंगे कि समस्त उत्पादन का मुल्य 300 रुपे नहीं है किसान 100 रुपे मुल्य का गयूप जाता है जिसके लिए उसे किसी प्रकार के आगत यानि की इनपूट क्या हो सकता नहीं होती है यानि कुछ भी उसमें लागत उनका नहीं है किसान 100 रुपे मुल्य के उपज में पूरा योगदान का अधिकारी तो है लेकि पूरी तरीके से योगदान नहीं है बेकरों के निवल योगदान यानि कि नेटी जो उसका योगदान है कि गंड़ना के लिए हमें ग्यों का मुल्य घटाना होगा जो कि वे किसान से खरीदते हैं यदि हम ऐसा नहीं करेंगे तो दोहरी गंड़ना की तूर्टी होगी यानि की समस्या उत्पन होगी क्योंकि ग्यों के 50 रुपे मुल्य के गणड़ना दो बार हो जाएगी दो बार कहने का मतलब क्या है कि एक बार तो 100 रुपे ग्यों का हमने किसान का कुल उत्पादन जाना था तो इसमें से ही 50 रुपे का बिष्ट है न अगर हम 200 रुपे उसका टोटल है तो 200 रुपे में यह 50 रुपे मिला हुआ है अगर हम उसको मानते हैं तो यह 50 रुपे दो दो बार गिना जाएगा पहली बार तो किसानों द्वारा उत्पादित निर्गत यानि कि और पुट का हिस्सा है और दूसरी बार बेकरों के द्वारा उत्पादित ग्यों में है तो इस प्रकार बेकर का निवल योगदान यानि कि नेट योगदान कितना है तो 200 मेनिस 50 यानिक 150 रुपे है अता है इस सरल अरत्व बेश्था में वस्तूऒं के समस्त उत्पादन सो रुपे यानि किसानों का निवल योग्दान को किष्टान्यों को प्रूब्ध का thành刀 निवलोग्दान को अगाता है उसे क्या और करें मुल्लबर्दित का के निवल योगदान को जिस सबसे सुचित करते हैं यानि कि नेटी योगदान जो होता है यानि कि जितना उसका मुनाफ़ा एक तरीके साब कह सकते हो तो वह क्या है मुल्यवर्धित कहलाता है कोई फार्म दूसरे फार्म से जो कच्छा माल खहिती है उसको उत्पादन के प्र करने क्या किया पचास रुपे का गहूं खाएदा और उसको उसने क्या किया उत्पादन यानिक ब्रेड बनाने के लिए प्रियोक किया तो गहूं क्या हो गया उसके लिए मध्यवर्धि बस्तू हो गई आतक किसी फार्म का मुल्यवर्धित फार्म के उत्पादन का मुल्य फार्म द्वारा प्रियोग के गई मद्यवर्थी वस्तों का मुल्य है। फार्म के मुल्यवर्धित का वित्रन उत्पादन के चारो कारकों में किया जाता है। फार्म के मुल्यवर्धित में जूड़ना चाहिए। क्योंकि देखिए अगर 200 रुपे की अगर बात करेंगे तो बेकर जो बनाता है तो उसमें क्या हुआ कि वह उसमें उसकी मज़दूरी भी है प्लस उसने अगर कहीं से रीन लिया है तो उसका ब्याज भी देना पड़ेग कि प्रवाह परिवर्द है तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगले वीडियो में हम जानेंगे इससे आगे की बात तब तक के लिए शुक्रिया धन्युक्राइब